हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं IG Pets channel और मैं आज आपको बताऊंगा persian cat को fungal infection से कैसे बचाए, जो कि आपको देखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास फीमेल persian cat है तो इस वीडियो को आपको ज़रूर भी ज़रूर देखना चाहिए,
ओके।
क्योंकि इसमें जो है पूरा बेसिक नॉलेज जो मैं दूंगा। अगर आपके पास kitten हो तो उसको किस तरीके से ट्रीट करे, उसको किस तरीके से रखे और fungal infection से और बाकी के जितने भी इन्फेक्शन्स है उनसे किस तरीके से बचा जाए, इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। और अभी तक आपने हमारे IG Pets channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जो लाल बटन आ रहा है उसको क्लिक मार के सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं IG Pets channel और मैं आज आपको हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं IG Pets, क्योंकि fungal infection kitten के kitten को बहुत जल्दी जो है पकड़ लेता है और fungal infection हो जाता है और उसके बाद जो है कैट को हो जाता है और कैट को हो जाने के बाद आप जो है एक छः महीने तक fungal infection जाता नहीं है। इसीलिए आपको जो है उन fungal infection से अपने kitten को जो है बचाना है, अपनी persian cat के kitten को जो है बचाना है, क्योंकि बहुत सारे कैट के जो ब्रीडर है उनको एक kitten को जो है हो गया तो पूरी कैट, पूरे जितने भी उनके पास कैट है उन सबको fungal infection हो जाता है। और fungal infection हो जाने के बाद आपकी कैट जो है बहुत ही ज़्यादा बीमार हो जाएगी और आपको उसको ट्रीटमेंट भी करना जो है बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए आपको जो है पहले से उसको fungal infection से बचाना है और उसकी जो kitten है उनको भी जो है fungal infection से बचाना है। तो आपको करना क्या है, यानी कि मेरी जो है कैट जो है kitten कल शाम में जो है दे दिया, यानी कि अभी बारह घंटे नहीं हुए हैं kitten देकर, तो उसको fungal infection से बचाने के लिए सबसे पहली चीज़ जो आपको दो बॉक्स लेने हैं, यानी कि एक बॉक्स में kitten की कैट जो है kitten देगी और उसके बाद बारह घंटे के बाद जो है आपको जो बॉक्स है उसको शिफ्ट करना है, यानी कि इन kittens को जो है इसमें शिफ्ट करना है और कैट को भी जो है इसमें शिफ्ट करना है। ये बॉक्स जो है भिरका देना है। आपको सबसे पहली चीज़ क्लीन रखना है, हर एक चीज़ जो है आपको क्लीन रखना है। और इसमें जो है आपको यहाँ पे कपड़ा वगैरह जो है, कपड़ा और न्यूज़पेपर जो है आपको बिछा देना है। और बिछाने के बाद हर रोज़ जो है आपको ये दो बार चेंज करना है, एक टाइम सुबह में, एक टाइम शाम में कपड़ा और जो है यहाँ पे जो बिछाया हुआ है आपने और जो है नीचे जो है न्यूज़पेपर है उसको जो है आपको हर रोज़ जो है इसको दो बार चेंज करना है।
तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।
और इसमें जो है आपको वन मंथ तक जो है रखना है, इसीलिए आपको इसको जो है पूरा अच्छे से इस तरीके से चेंज करते रहना है। और चेंज करने के बाद आपको हर रोज़ जो है ये दवाई भरनी है। मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सी दवाई आपको जो है यहाँ पे भर देनी है। यानी यहाँ पे देखिए इस तरीके की आपको दवाई मिलेगी fungal infection, यानी कि यहाँ पे देखिए एंटी फंगल एंटी बैक्टीरिया करके इस तरीके का स्प्रे मिलेगा। ये ये स्प्रे है और आपको यहाँ पे नीचे बाना नहीं है स्प्रे, आपको सिंपल ऊपर जो है यहाँ पे एक एक यहाँ पे एक यहाँ पे एक तो एक टाइम जो है आपको स्प्रे करना है। दिन में एक टाइम जो है आपको इधर एक इधर एक जो है आपको स्प्रे कर देना है। स्प्रे करने के बाद आपको ये यहाँ
अच्छा।
ये बॉक्स जो है आपको पाँच से दस मिनट आपके धूप में जो है रखना है, यानी कि जो सनलाइट पड़ता है आपको उसमें जो है रख देना है। और यहाँ पे दो जगह जो है आपको स्प्रे कर देना है। स्प्रे करने के बाद आपको सनलाइट में रखना है। सनलाइट में रखने के बाद आपको बॉक्स को लेकर आकर ये कपड़ा चेंज करके आपकी किटन को जो है यहाँ पे भा देना है। यहाँ पे मैं भा कर दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको उसको करना है। यहाँ पे देखिए ये जो है बॉक्स अभी कुछ काम का नहीं है और इसको जो है हम भिरकाएंगे। तो सिंपल ये दो जो है किटन दे दिया है मेरी कैट, यानी कि चार दी थी, चार में से दो किटन जो है मर चुके हैं और दो किटन जो है अभी बाकी है। तो आपको इसको इस तरीके से रख देना है और रखने के बाद ये कैट जो है वहाँ पे चली जाएगी और इस बॉक्स को जो है भिरका देना है। और आपको पता ही होगा ये जो है आपके नज़दीकी स्टोर में, मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। अगर आपको वहाँ पे नहीं मिल रहा तो मैं अमेज़ोन की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जो है अमेज़ोन से भी ख़रीद सकते हो इस दवाई को। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से रख देना है। और कैट के जो बाल रहते हैं, यानी कि यहाँ पे देखिए ये कैट के जो बाल रहते हैं यहाँ से लेकर पूरे नीचे तक इस सब को जो है कट करना है। यहाँ पे पूरे जो है बाल नहीं रहना चाहिए। अभी मैंने कट नहीं किया है, इस बालों को जो है मैं कट करूँगा, पूरे जो है बाल को जो है कट करूँगा। और कट करने के बाद जो है यहाँ पे पूरा क्लीन रहना चाहिए। और अगर आपके कैट के इतने ज़्यादा बाल है तो इनको भी जो है थोड़ा थोड़ा कट करिए, क्योंकि fungal infection के लिए सबसे बेस्ट जो दवाई रहती है ये है कैट का सलाइवा, यानी कि कैट का जो थूक रहता है, यानी कि वो जो लीक करती है क्या है अपने किटन को, अपने के जो किटन रहता है उसको जो है चाटती है, तो वही चीज़ जो है fungal infection के लिए एंटीबायोटिक होती जाती है। तो इसीलिए आपकी कैट को पूरा क्लीन रखने के लिए आपको जो है इन सभी बालों को जो है कट करना पड़ेगा। आपकी कैट को भी नहीं होगा fungal infection और आपकी किटन को भी जो है fungal infection नहीं होगा। तो इसीलिए आपके बाल जो है, यानी कि कैट के बाल जो है पूरे जो है जितने भी कट करना चाहते हो आप कट करिए। फिर से जो है दो महीने के बाद में जो है उग के आ जाएंगे, यानी कि पूरे जो है यहाँ पे भर जाएंगे दो महीने के बाद और अच्छे बाल जो है, अच्छी क्वालिटी के बाल जो है आ जाएंगे। तो
मैं नहीं मानता।
तो इसीलिए आपको जो है पूरे बाल जो है कट करने हैं, ये ऊपर के मत करिए, यहाँ पे नीचे जो है कट करिए। और अगर आप चाहते हो ऊपर के कट करना तो ऊपर के भी कट कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको fungal infection से बचाना है अपनी persian cat को और persian kitten को। और उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए IG Pets channel.